ये क्या? रेस्टोरेंट में आखिर क्यों सबने की खून की उल्टियाँ? खाने के बाद क्यों सबने खाया माउथ फ्रेशनर? हाल ही में एक वाकया 2 मार्च की रात गुरुग्राम के खेड़की दौला सेक्टर 90 के फॉरेस्टा रेस्टोरेंट में हुआ, जिसका वीडियो सोशल मीडिया पर तेज़ी से वायरल हो रहा है, जिसे देख अब शायद ही कोई रेस्टोरेंट में कदम रखने की सोचेगा। जहाँ एक वेटर की गलती इतनी भारी पड़ गई कि लोगों को खाना खाकर रेस्टोरेंट से सीधा घर नहीं, बल्कि अस्पताल जाना पड़ा। हाल ही में आपने एक रेस्टोरेंट का वायरल वीडियो सोशल मीडिया पर ज़रूर देखा होगा, जो अभी भी सुर्खियों में है। हालाँकि हम आपको यूट्यूब गाइडलाइंस के चलते इसका वीडियो तो नहीं दिखा सकते, मगर ये वारदात और साथ ही इसके पीछे की पूरी वजह आपको ज़रूर बताएँगे, जिससे सुनकर वाकई आप भी सोचते रह जाएँगे कि ये आखिर हुआ क्या। आइए आपको पूरी वारदात समझाते हैं। दरअसल अंकित कुमार अपनी बीवी और दोस्तों के साथ पार्टी करने के लिए खेड़की दौला के फॉरेस्टा रेस्टोरेंट में गए थे, जहां खाना खाने के बाद रेस्टोरेंट स्टाफ ने उन सभी पांच लोगों को माउथ फ्रेशनर ऑफर किया और जैसे ही इन लोगों ने माउथ फ्रेशनर खाया, वैसे ही इनकी हालत बिगड़ने लगी। पांचों के मुंह में जलन होने लगी और मुंह से लगातार खून निकलने लगा, जिसकी वजह से कुछ को तो उल्टियां भी आने लगी। आपको बता दें कि अंकित कुमार अपनी एक साल की बेटी को गोद में लिए हुए था, इसीलिए उन्होंने माउथ फ्रेशनर नहीं लिया था। उनमें से एक पीड़िता का कहना है कि जब साथियों की तबीयत ज़्यादा खराब होने लगी तो वेटर से पैकेट के बारे में पूछा। इस पर वेटर ने पॉलीथीन का पैकेट सामने रख दिया और उसे कब्जे में ले लिया। अंकित ने आरोप लगाया है कि पांचों की तबीयत बहुत ज़्यादा ही खराब थी, उसके बावजूद भी रेस्टोरेंट के कर्मचारियों ने मदद नहीं की। इस पर उन्होंने पुलिस हेल्पलाइन पर फ़ोन किया और उन पांचों को पास ही के एक निजी अस्पताल में भर्ती भी कराया। बाद में जब अंकित द्वारा डॉक्टर को माउथ फ्रेशनर दिखाया गया तो उन्होंने बताया कि ये तो ड्राई आइस है। अब यहाँ सवाल ये खड़ा होता है कि आखिर ये ड्राई आइस है क्या, जिसे खाकर ये पूरा परिवार मरने की हालत में हो गया और खून की उल्टियाँ करने लगा। आपको बता दें कि ड्राई आइस कोई आम बर्फ़ नहीं है, ये एक तरह से कार्बन डाइऑक्साइड का ही एक रूप होती है और नॉर्मल बर्फ़ से लगभग 80 गुना ठंडी होती है। इसे मुख्य रूप से कूलिंग एजेंट भी कहते हैं क्योंकि ये तेज़ी से ठंडा होता है और लंबे समय तक ठंडा रहता है, जो कि पृथ्वी के वायुमंडल का एक सामान्य हिस्सा है। इसका मेडिकल से लेकर फूड इंडस्ट्री में भी उपयोग किया जाता है। डॉक्टर के अनुसार ये जानलेवा है, जिसके सेवन से जान भी जा सकती है। अब इस कहानी में शिकायत पर पुलिस ने आरोपी रेस्टोरेंट के कर्मचारियों समेत अन्य पर केस दर्ज कर मामले की तफ्तीश शुरू कर दी है, जिसके लिए पुलिस मौके पर बीमार लोगों के बयान लेने गई थी, लेकिन तबीयत ज़्यादा खराब होने से फिलहाल डॉक्टर ने मना कर दिया है। ब्यूरो रिपोर्ट, crime Tak.